टॉल एट इंटर्वल ऑफ 24 मिनट और 36 मिनट रिस्पेक्ट वे इफ दे टॉल तुगेदर अट 9 अम आफ्टर हाउ मेनी मिनट्स दू दे टॉल तुगेदर अगें अट अर्लियस हमें बताना है अर्लियस्ट पॉसिबिल्टी जब दो यहां पर बेल्स एक 24 मिनट्स और एक 36 म मिनट के इंटर्वल पे बज रहे हैं तो बताना ही कि दोनों अगर एक साथ 9 बज़े बज रहे हों तो कितने मिनट के बाद दोबारा एक साथ बज़ेंगे तो यहां पर दिए गया क्वेश्टन में जो चीज हमारे पास है वो इंटर्वल है एक 24 मिनट्स और एक 36 मिनट्स का तो इसका फर्स्ट अपॉल हम LCM निकालेंगे 24 मिनट्स और 36 मिनट्स का तो 24 मिनट्स का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तू यह 12 जा जाएगा फिर 2 से यह 6 टाइम्स जाएगा फिर 2 तू 3 जाएगा अगें 3 से 1 टाइम्स में 1 मिल गया छोड़ देंगे अगें हम 36 का हम ऐसी करेंगे factorization इसे बोलते हैं प्राइम factorization प्राइम factorization इसलिए इसे बोलते हैं क्योंकि इसमें जो numbers आते हैं वो prime numbers होते हैं 2 और 3 आ रहा है यह prime numbers है देखो इसे भी हम 2 से divide करेंगे 18 टाइम्स में जाएगा 2 9 जा फिर यह 9 3 से कटेगा तो 33 जा फिर 31 जा आब Alex 24 के जो factors फ्राइम फैक्टर्स उसे आप लिखेंगे तो 2 इंटू 2 इंटू 2 इंटू 3 यह आया अगें आप 36 का भी लिखेंगे तो 2 इंटू 2 इंटू 3 इंटू 3 आया ओके अब LCM के लिए आप क्या करेंगे पेर्स देखेंगे मत्तब इन दोनों में जो कॉमन है तो यह common यह common और यह common first of all आप common parts आप select करिए यानि common prime numbers आप select करिए और उसे आप लिख लीजिए यह common है इसमें से तो एक बार लिख लिया इसमें से 2 आया common था लिख लिया इसमें से 3 आया common इसे लिख लिया अब जो common नहीं है उसे लिखिये आप 2 into 3 यह 2 और यह 3 इस तरीके स से जो आया यह LCM है इसे आप multiply करिए तो टू टू जा पोर पोर टू जा एट और त्री त्री जा नाइन अब इसे आप multiply करिए तो 72 आएगा अब देखिए यह किस में थे second में या minute में तो यह minute में थे तो यह जो आएगा यह minute में आएगा 72 minutes यानि कि अगर यह 9 बजे बज रहे थे तो यह after 72 minutes यानि 72 minutes के बाद फिर दुबारा एक साथ बजेंगे तो 72 minutes को हम change करते हैं hours में ताकि बता पाए time को तो देखो 72 में 60 और 12 का ratio बना 60 हो गया 1 hour और 12 यह hour में नहीं change हो सकता तो इसे हम minute में ही रखेंगे तो 1 hour 12 minutes होगा 72 minutes complete तो 9 a.m. में जब आप add करेंगे तो 10 a.m. होगा 10 बजे और 12 minutes तो 10 12 पे यानि 10 12 a.m. पे यह again क्या होगे बजेंगे यह earliest possibility है इसकी बजने के ओके चलिए